आज की इस वीडियो में हम हिंदी की सुप्रसिद्ध लेखिका मन्नू भंडारी की कहानी अकेली का अध्ययन करेंगे। जैसा कि इस कहानी का शीर्षक है अकेली, वैसी ही इसकी कथा भी है। कहानी एक अकेली स्त्री की मानसिक वेदना का मर्म स्पर्शी चित्रण है। कहानी की मुख्य पात्र सोमा भुआ के पति संन्यास ले चुके हैं। उनके परिवार में अब कोई नहीं है, वे अकेली स्त्री हैं। इस कहानी में मनु जी ने सोमा बुआ का चरित्र चित्रण बहुत ही संवेदनापूर्ण ढंग से चित्रित किया है। तो आइए पढ़ते हैं मन्नू जी की यह कहानी अकेली। सोमा बुआ बुढ़िया है, सोमा बुआ परित्यक्ता है, सोमा बुआ अकेली है। सोमा बुआ का जवान बेटा हरखू क्या जाता रहा, उनकी जवानी ही चली गई। पति को पुत्र वियोग का ऐसा सदमा लगा कि वे पत्नी घर बार त्याग कर तीर्थवासी हो गए और परिवार में कोई ऐसा सदस्य नहीं बचा था जो उनके एकाकीपन को दूर करता। पिछले बीस वर्षों में उनके जीवन की इस एक रास्ता में किसी प्रकार का कोई व्यवधान उपस्थित नहीं हुआ, कोई परिवर्तन नहीं आया। यूं हर साल एक महीने के लिए उनके पति उनके पास आकर रहते थे, पर कभी उन्होंने पति की प्रतीक्षा नहीं की, उनकी राह में आंखें नहीं बिछाई। जब तक पति रहते उनका मन और भी मुरझाया हुआ रहता, क्योंकि पति के स्नेहहीन व्यवहार का अंकुश उनके रोजमर्रा के जीवन की अबाध गति से बहती स्वच्छंद धारा को कुंठित कर देता। उस समय उनका घूमना फिरना, मिलना जुलना सब बंद हो जाता और सन्यासी जी महाराज से यह भी नहीं होता कि दो मीठे बोल बोल कर सोमा भुआ को एक ऐसा संबल ही पकड़ा दे जिसका आसरा लेकर वे उनके वियोग के ग्यारह महीने काट दे। इस स्थिति में भुआ को अपनी जिंदगी पास पड़ोस वालों के भरोसे ही काटनी पड़ती थी। किसी के घर मुंडन हो, छठी हो, जनेऊ हो, शादी हो या गमी हो, बुआ वहां पहुंच जाती और फिर छाती फाड़ कर काम करती, मानो वे दूसरे के घर में नहीं अपने ही घर में काम कर रही हो। आजकल सोमा बुआ के पति आए हुए हैं और अभी अभी उन दोनों में कुछ कहा सुनी हो चुकी है। बुआ आंगन में बैठी धूप खा रही है, पास रखी कटोरी से तेल लेकर हाथों में मल रही है और बड़बड़ा भी रही है। इस एक महीने में अन्य अवयवों के शिथिल हो जाने के कारण उनकी जीभ ही सबसे अधिक सजीव और सक्रिय हो उठती है। तभी हाथ में एक फटी साड़ी और पापड़ लेकर ऊपर से राधा भाभी उतरी। क्या हो गया बुआ, क्यों बड़बड़ा रही हो? फिर सन्यासी जी महाराज ने कुछ कह दिया क्या? अरे मैं कहीं चली जाऊं सो इन्हें नहीं सुआता। कल चौक वाले किशोरी लाल के बेटे का मुंडन था।
सारी बिरादरी को न्योता था। मैं तो जानती थी कि ये पैसे का ही गुरूर है कि मुंडन पर भी सारी सारी बिरादरी को न्योता दिया गया है। पर काम उन नई नवेली बहुओं से संभलेगा नहीं, ये भी मैं अच्छे से जानती थी, सो जल्दी ही चली गई। हुआ भी वही, और सरक कर बुआ ने राधा के हाथ से पापड़ लेकर सुखाने शुरू कर दिए और कहने लगी, एक काम वहाँ गत से नहीं हो रहा था, अब घर में कोई बड़ा बूढ़ा हो तो बतावे, या कभी किया हो तो जाने। गीत वाली औरतें मुंडन पर बन्ना बन्नी गा रही थी, मेरा तो हँसते हँसते पेट फूल गया और उसकी याद से ही कुछ देर पहले का दुख और आक्रोश धुल गया। अपने सहज स्वाभाविक रूप में वे कहने लगी, भट्टी पर देखो तो अजब तमाशा। समोसे कच्चे ही उतार दिए गए और इतने बना दिए गए कि दो बार खिला दो और गुलाब जामुन इतने कम कि एक पंगत में भी पूरी न पड़े। उसी समय मैदा सान कर नए गुलाब जामुन बनाए। दोनों बहुए और किशोरी लाल तो बेचारे इतना जस मान रहे थे कि क्या बताऊँ। कहने लगे, अम्मा, तुम न होती तो आज भद्द उड़ जाती। अम्मा, तुमने लाज रख ली। मैंने तो कह दिया कि अरे अपना, अपने ही काम नहीं आवेंगे तो कोई बाहर से थोड़ी आवेगा। यह तो आजकल इनका रोटी पानी का काम रहता है, नहीं तो सवेरे ही चली जाती। तो संन्यासी महाराज क्यों बिगड़ पड़े? उन्हें तुम्हारा आना जाना अच्छा नहीं लगता क्या बुआ? यूँ तो मैं कहीं आऊँ जाऊँ सो इन्हें बिल्कुल नहीं सुहाता। और फिर कल किशोरी जी के यहाँ तो मैं बिना बुलाए चली गई थी। अरे मैं तो कहूँ कि घर वालों का कैसा बुलावा? वे लोग तो मुझे अपनी माँ से कम नहीं समझते, नहीं तो कौन भला यूँ भट्टी और भंडार घर सौंप दे। पर उन्हें अब कौन समझावे? कहने लगे, तू ज़बरदस्ती दूसरों के घर में टांग अड़ाती फिरती है। और एकाएक उन्हें उस क्रोध भरी वाणी और कटु वचनों का स्मरण हो आया, जिनकी बौछार कुछ देर पहले ही उन पर हो चुकी थी। याद आते ही फिर उनके आँसू बह चले। अरे रोती क्यों हो बुआ? कहना सुनना तो चलता ही रहता है। संन्यासी जी महाराज एक महीने को ही तो आकर रहते हैं। सुन लिया करो और क्या? सुनने को तो सुनती ही हूँ, पर मन तो दुखता ही है कि एक महीने को आते हैं तो भी कभी मीठे बोल नहीं बोलते। मेरा आना जाना इन्हें सुहाता ही नहीं है। सो तू ही बता राधा, ये तो साल में ग्यारह महीने हरिद्वार रहते हैं, इन्हें तो नाते रिश्ते वाले से कुछ लेना देना नहीं। पर मुझे तो सबसे निभाना पड़ता है, मैं भी सबसे तोड़ ताड़ कर बैठ जाऊँ तो कैसे चलेगा? मैं तो इनसे कहती हूँ कि जब पल्ला पकड़ा है तो अंत समय में भी साथ रखो, सो तो इनसे होता नहीं। सारा धर्म कर्म ये ही लूटेंगे, सारा जस ये ही बटोरेंगे और मैं अकेली पड़ी पड़ी यहाँ इनके नाम को रोया करूँ। उस पर से कहीं आऊँ जाऊँ तो वह भी इन्हें बर्दाश्त नहीं होता। और बुआ फूट फूट कर रो पड़ी। राधा ने आश्वासन देते हुए कहा, रो नहीं बुआ, अरे वे तो इसलिए नाराज़ हुए कि तुम बिना बुले, बिना बुलाए वहाँ चली गई। बेचारे इतने हंगामे में बुलाना भूल गए तो मैं भी मान करके बैठ जाती। फिर घर वालों का कैसा बुलाना? मैं तो अपनेपन की बात जानती हूँ, कोई प्रेम नहीं रखे तो दस बुलावे पर भी नहीं जाऊँ, और प्रेम रखे तो बिना बुलावे भी सिर के बल जाऊँ।
मेरा अपना हरकू होता और उसके घर काम होता तो क्या मैं बुलावे के भरोसे बैठी रहती? मेरे लिए जैसा हरकू वैसा किशोरी लाल। आज हरकू नहीं है, इसी से दूसरों को देख देख कर मन भरमाती रहती हूँ। और वे रोते रोते हिचकियां लेने लगी। सूखे पापड़ों को बटोरते बटोरते स्वर को भरसक कोमल बनाकर राधा ने कहा, तुम भी बुआ बात को कहाँ से कहाँ ले गई। लो अब चुप हो जाओ, पापड़ भून कर लाती हूँ, खाकर बताना कैसा है। और वह साड़ी समेटकर और वह साड़ी समेटकर ऊपर चढ़ गई। कोई सप्ताह भर बाद बुआ बड़े प्रसन्न मन से आई और संन्यासी जी से बोली, सुनते हो, देवर जी के ससुराल वालों देवर जी के ससुराल वालों की किसी लड़की का संबंध भागीरथ जी के यहाँ हुआ है। वे सब लोग यहीं आकर ब्याह कर रहे हैं। देवर जी के बाद तो उन लोगों से कोई संबंध ही नहीं रहा, फिर भी हैं तो समधी ही, वे तो तुमको बुलाए बिना नहीं मानेंगे। समधी को आखिर कैसे छोड़ सकते हैं? और बुआ पुलकित होकर हंस पड़ी। संन्यासी जी की मौन उपेक्षा से उनके मन को ठेस तो जरूर पहुंची थी, फिर भी वे प्रसन्न थी। इधर उधर जाकर वे इस विवाह की प्रगति की खबरें लाती। आखिर एक दिन वे यह भी सुनाई कि उनके समधी यहाँ आ गए हैं और जोर शोर से विवाह की तैयारियां चल रही है। सारी बिरादरी को दावत दी जाएगी, खूब रौनक होने वाली है, दोनों ही पैसे वाले जो ठहरे। क्या जाने हमारे घर तो बुलावा आएगा या नहीं। देवर जी को मरे पच्चीस बरस हो गए हैं, उसके बाद से तो कोई संबंध ही नहीं रहा। रखे भी कौन, यह काम तो मर्दों का होता है और मैं तो मर्द वाली होकर भी बेमर्द की हूँ। और एक ठंडी सांस उनके दिल से निकल गई। अरे वाह बुआ, तुम्हारा नाम कैसे नहीं होएगा? तुम तो समधिन ठहरी, संबंध में ना रहे कोई रिश्ता थोड़ी ही टूट जाता है। दाल पीसती हुई घर की बड़ी बहू बोली, है बुआ, है बुआ, नाम है तुम्हारा, मैं तो सारी लिस्ट देखकर आई हूँ। विधवा ननद बोली। बैठे ही बैठे एकदम आगे सरक कर बुआ ने बड़े उत्साह से पूछा, तू अपनी आंखों से देखकर आई है नाम? हम्म, नाम तो होना ही चाहिए था, पर मैंने सोचा कि क्या जाने आजकल की फैशन में पुराने संबंधियों को बुलाना हो ना हो। और बुआ बिना दो पल भी वहां रुके चल पड़ी, अपने घर आकर सीधे राधा भाभी के कमरे में चढ़ गई। क्यों री राधा, तू तो जानती है कि नए फैशन में लड़की की शादी में क्या दिया जावे। समधियों का मामला ठहरा, सो भी पैसे वाले, खाली हाथ जाऊंगी तो अच्छा नहीं लगेगा। मैं तो पुराने जमाने की ठहरी, तू ही बता दे क्या दूं। अब कुछ बनने का समय तो रहा नहीं, दो दिन बाकी है, सो कुछ बना बनाया ही खरीद लाना। क्या देना चाहती हूँ अम्मा? जेवर, कपड़ा या श्रृंगारदान या कोई और चांदी की चीजें? मैं तो कुछ भी नहीं समझू री, जो कुछ पास है तुझे लाकर दे देती हूँ, जो तू ठीक समझे ले आना, बस भद नहीं उड़नी चाहिए।
अच्छा देखूँ पहले कि रुपए कितने हैं। और वे डगमगाते कदमों से नीचे आ गई। दो तीन कपड़ों की गठरियाँ हटाकर एक छोटा सा बक्स निकाल लिया। बड़े जतन से उसे खोला। उसमें सात रुपए कुछ रेजगारी पड़ी थी और एक अंगूठी। बुआ का अनुमान था कि रुपए कुछ ज़्यादा होंगे, पर जब सात ही रुपए निकले तो सोच में पड़ गई। रईस समधियों के घर में इतने से रुपयों से तो बिंदी भी नहीं लगेगी। उनकी नज़र अंगूठी पर गई। यह उनके मृत पुत्र की एकमात्र निशानी थी। उनके जो उनके पास रह गई थी। बड़े बड़े आर्थिक संकटों के समय भी वे उस अंगूठी का मोह नहीं छोड़ सकी थी। आज भी एक बार उसे उठाते समय उनका दिल धड़क गया। फिर भी उन्होंने पाँच रुपए और वह अंगूठी आंचल में बाँध ली। बक्स को बंद किया और फिर ऊपर को चल पड़ी। पर इस बार उनके मन का उत्साह कुछ ठंडा पड़ गया था और पैरों की गति शिथिल। राधा के पास जाकर बोली, रुपए तो नहीं निकले बहू, आए भी कहाँ से? मेरे यहाँ कौन कमाने वाला बैठा है? उस कोठरी का किराया आता है, उसमें तो दो समय की रोटी निकल जाती है जैसे तैसे। और वे रो पड़ी। राधा ने कहा, क्या करूँ बुआ, आजकल मेरा हाथ भी तंग है, नहीं तो मैं ही दे देती। अरे पर तुम देने के चक्कर में पड़ती ही क्यों हो? आजकल तो लेन देन का रिवाज ही उठ गया है। नहीं रे राधा, समधियों का मामला ठहरा। पच्चीस बरस हो गए तो तो भी वे नहीं भूले, और मैं खाली हाथ चली जाऊँ? नहीं नहीं, इससे तो न जाऊँ तो ही अच्छा है। तो जाओ ही मत, चलो छुट्टी हुई, चलो छुट्टी हुई। इतने लोगों में किसे पता पता लगेगा कि आई या नहीं? राधा ने सारी समस्या का सीधा सा हल बताते हुए कहा। बड़ा बुरा मानेंगे, सारे शहर के लोग चल आवेंगे और मैं समधिन होकर नहीं जाऊँगी तो यही समझेंगे कि देवर जी मरे तो संबंध भी तोड़ लिया। नहीं नहीं, तू यह अंगूठी बेच ही दे। और उन्होंने आंचल की गांठ खोलकर एक पुराने जमाने की अंगूठी राधा के हाथ पर रख दी। फिर बड़ी मिन्नत के स्वर में बोली, तू तो बाज़ार जाती रहती है राधा, इसे बेच देना और जो कुछ ठीक समझे खरीद लेना, बस शोभा रह जावे इतना ख्याल रखना। गली में बुआ ने चूड़ी वाले की आवाज़ सुनी तो एकाएक ही उनकी नज़र अपने हाथ की भद्दी मटमेली चूड़ियों पर जाकर टिक गई। कल समधियों के यहाँ जाना है, जेवर नहीं तो कम से कम कांच की चूड़ी तो अच्छी पहन ले। पर एक अत्यंत लाज ने उनके कदमों को रोक दिया। कोई देख लेगा तो? लेकिन दूसरे ही क्षण अपनी इस कमज़ोरी पर विजय पाती सी वे पीछे के दरवाजे पर पहुँच गई और एक रुपया कलदार खर्च करके लाल हरी चूड़ियों के बंद पहन लिए। पर सारे दिन हाथों को साड़ी के आंचल से ढके ढके फिरी। शाम को राधा भाभी ने बुआ को चांदी की एक सिंदूरदानी, एक साड़ी और एक ब्लाउज का कपड़ा लाकर दे दिया। सब कुछ देखकर और पाकर बुआ बड़ी प्रसन्न हुई और यह सोच सोच कर कि जब वे ये सब दे देंगी तो उनकी समधिन पुरानी बातों की दुहाई दे देकर उनकी मिलनसारिता की कितनी प्रशंसा करेंगी। उनका मन पुलकित होने लगा।
अंगूठी बेचने का गम भी जाता रहा। पास वाले बनिए के यहाँ से एक आने का पीला रंग लाकर रात में ही उन्होंने साड़ी रंग ली थी। शा, शादी में सफ़ेद साड़ी पहनकर जाना क्या अच्छा लगेगा? रात में सोई तो मन कल की ओर दौड़ रहा था। दूसरे दिन नौ बजते बजते खाने को खाने का काम समाप्त कर डाला। अपनी रंगी हुई साड़ी देखी तो कुछ जची नहीं। फिर ऊपर राधा के पास पहुँच गई। क्यों राधा, तू तो रंगी साड़ी पहनती है तो बड़ी आब रहती है, बड़ी चमक रहती है, पर इसमें तो चमक आई ही नहीं। तुमने कलफ जो नहीं लगाया अम्मा, थोड़ा सा मांड दे देती तो अच्छा रहता। अभी दे लो, ठीक हो जाएगी। बुलावा कब का है? अरे नए फ़ैशन वालों की मत पूछो, इन मौकों पर बुलावा आता है। पाँच बजे का मुहूर्त है, दिन में कभी भी आ जावेगा। राधा भाभी मन ही मन मुस्कुरा उठी। बुआ ने साड़ी में मांड लगाकर सुखा दिया। फिर एक नई थाली निकाली। अपनी जवानी के दिनों में बुना हुआ क्रोशिए का एक छोटा सा मेज पोश निकाला। थाली में साड़ी, सिंदूरदानी, एक नारियल और थोड़े से बतासे सजाए। फिर जाकर राधा को दिखाया। संन्यासी जी महाराज सवेरे से इस आयोजन को देख रहे थे। उन्होंने कल से लेकर आज तक कोई पच्चीस बार चेतावनी दे डाली थी कि यदि कोई बुलाने न आए तो चली मत जाना, नहीं तो ठीक नहीं होगा। हर बार बुआ ने बड़े ही विश्वास के साथ कहा, मुझे क्या बावली समझ रखा है जो बिन बुलाए चली जाऊँगी? अरे वह पड़ोस वालों की नंदा अपनी आँखों से बुलावे की लिस्ट में मेरा नाम देखकर आई है। और बुलाएँगे क्यों नहीं? शहर वालों को बुलाएँगे और समधियों को नहीं बुलाएँगे क्या? तीन बजे के करीब बुआ को अनमने भाव से छत पर इधर उधर घूमते देख राधा भाभी ने आवाज़ लगाई, गई नहीं बुआ? एकाएक चौंकते हुए बुआ ने पूछा पूछा, कितने बज गए राधा? क्या कहा, तीन? सर्दी में तो दिन का पता ही नहीं लगता, बजे तीन ही हैं और धूप सारी छत पर से ऐसे सिमट गई मानो शाम हो गई। फिर एकाएक जैसे ख्याल आया कि यह तो भाभी के प्रश्न का उत्तर नहीं हुआ। जरा ठंडे स्वर में बोली, मुहूर्त तो पाँच बजे का है, जाऊँगी तो चार तक ही जाऊँगी, अभी तो तीन ही बजे हैं। बड़ी सावधानी से उन्होंने स्वर में लापरवाही का पुट दिया। बुआ छत पर से गली में नज़र फैलाए खड़ी थी। उनके पीछे ही रस्सी पर धोती फैली हुई थी, जिसमें कलफ लगा था और अबरक छिड़का हुआ था। अबरक के बिखरे हुए कण रह रहकर धूप में चमक जाते थे। ठीक वैसे ही जैसे किसी को भी गली में घुसता देख बुआ का चेहरा चमक उठता था। सात बजे के धुंधलके में राधा ने ऊपर से देखा तो छत की दीवार से सटी गली की ओर मुँह की एक छाया मूर्ति दिखाई दी। उसका मन भर आया। बिना कुछ पूछे इतना ही कहा, बुआ, सर्दी में खड़ी खड़ी यहाँ क्या कर रही हो? आज खाना नहीं बनेगा क्या? सात तो बज गए। जैसे एकाएक नींद में से जागते हुए बुआ ने पूछा, क्या कहा, सात बज गए? फिर जैसे अपने से ही बोलते हुए पूछा, पर सात कैसे बज सकते हैं? मुहूर्त तो पाँच बजे का था। और फिर एकाएक ही सारी स्थिति को समझते हुए स्वर को भरसक संयत बनाकर बोली, अरे खाने का क्या है, अभी बना लूँगी, दो जनों का तो ही खाना है, क्या खाना और क्या पकाना। फिर उन्होंने सूखी साड़ी को उतारा, नीचे जाकर अच्छी तरह उसकी तह की, धीरे धीरे हाथों की चूड़ियां खोली, थाली में सजाया हुआ सारा सामान उठाया और सारी चीज़ें बड़े जतन से अपने एकमात्र संदूक में रख दी और फिर बड़े ही बूझे हुए दिल से अंगीठी जलाने लगी।